नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। 10वीं 12वीं पास वैसे उम्मीदवार जो रोजगार की चाह रख रहे हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है। दरअसल बिहार विधानसभा द्वारा ऐसे उम्मीदवारों के लिए भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के तहत बिहार विधानसभा में security guard, data entry operator, driver और ऑफिस अटेंडेंट के रिक्त पद भरे जाएंगे। यह भर्ती कुल 183 पदों पर आई है, जिसमें गार्ड के 80 पद, ऑपरेटर के 40 पद, ड्राइवर के 9 पद और अटेंडेंट के 54 पद शामिल हैं। भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 1 जनवरी से ही शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 1 जनवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट vidhansabha.bih.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से लिए जाने वाले आवेदन शुल्क के बारे में। यहाँ अलग अलग पदों के लिए अलग अलग आवेदन शुल्क निर्धारित किए गए हैं। इसमें ऑफिस अटेंडेंट और ड्राइवर के पदों के लिए आवेदन शुल्क के रूप में 400 रुपये लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार SC, ST और PWD वर्ग से हैं या महिला उम्मीदवार हैं उन्हें आवेदन शुल्क के रूप में 100 रुपये देने होंगे। अब बात करते हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर की, तो इस पद के लिए उम्मीदवारों से 600 रुपये आवेदन शुल्क के रूप में लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार अपना संबंध SC या ST वर्ग से रखते हैं या PWD और महिला उम्मीदवार हैं उन्हें आवेदन शुल्क के रूप में 150 रुपये ही देने होंगे। इसके अलावा जो उम्मीदवार सुरक्षा गार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनसे आवेदन शुल्क के रूप में 675 रुपये देने होंगे। हालांकि SC, ST या PWD और महिला उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में 150 रुपये ही लिए जाएंगे। अब जानेंगे उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता और उम्र सीमा के बारे में। तो यहाँ भी अलग अलग पदों के लिए अलग अलग शैक्षणिक योग्यताएं और उम्र सीमा निर्धारित की गई हैं। बात करें सिक्योरिटी गार्ड की, तो इन्हें 12वीं पास होना जरूरी है। साथ ही इनकी उम्र सीमा 18 वर्ष न्यूनतम और अधिकतम उम्र सीमा 25 वर्ष होनी चाहिए। यदि डेटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो इनका भी इंटर पास होना जरूरी है। 8000 वर्ड प्रति घंटा टाइपिंग स्पीड भी होनी चाहिए। बात करें इनके न्यूनतम आयु सीमा की, तो इनका न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 37 वर्ष होना चाहिए। वहीं ड्राइवर के लिए 10वीं पास होने के साथ साथ वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस का होना भी जरूरी है। इनकी भी न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 37 वर्ष निर्धारित की गई है। साथ ही ऑफिस अटेंडेंट को भी मैट्रिक या इसके समकक्ष शैक्षणिक डिग्री होनी चाहिए। इनकी न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम आयु सीमा 37 वर्ष होनी चाहिए। सबसे जरूरी बात, जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से अपना संबंध रखते हैं उन्हें आरक्षण प्रावधान के अनुसार समय सीमा में छूट दिए जाएंगे। इसके संबंध में अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को एक बार चेक जरूर करें। चलिए अब जानते हैं इन पदों पर उम्मीदवारों को मिलने वाले वेतन के बारे में। तो सिक्योरिटी गार्ड को 21,700 से लेकर 69,100 रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। डेटा एंट्री ऑपरेटर को 25,500 रुपये से लेकर 81,100 रुपये प्रति माह वेतन दिए जाएंगे। इसके बाद ड्राइवर को 19,900 रुपये से लेकर 63,200 रुपये हर महीने मिलेंगे। तो वहीं ऑफिस अटेंडेंट को 18,500 रुपये से लेकर 56,900 रुपये हर महीने दिए जाएंगे। चयन प्रक्रिया और परीक्षा पैटर्न से संबंधित जानकारी आप इसके नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अब आखिरी में जानते हैं इन पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया के बारे में।
लेकिन आवेदन करने से पहले आप इसके नोटिफिकेशन को एक बार जरूर पढ़ें। उसके बाद हमारे बताए गए आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, जिसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है। यहाँ आने के बाद आप recruitment में जाएं, वहाँ सभी पदों के लिंक आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से अपने आवेदन की प्रक्रिया को पूरा कर लें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।